नमस्कार, स्वागत है आप सभी का प्रश्नकाल में। मैं हूं प्रीति सिंह, मेरे साथ है हमारे संसदीय मामलों के संपादक अरविंद कुमार सिंह। प्रश्नकाल में आपके लिए अतारांकित प्रश्नों को हम लेकर आए हैं और ये तमाम प्रश्न लोकहित और जनहित से जुड़े हैं, जिन्हें अलग अलग सांसद संसद सत्र के दौरान प्रश्नकाल में उठाते हैं। हम जो आपके सामने लेकर आते हैं वो अनस्टार्ड क्वेश्चंस यानी अतारांकित प्रश्न होते हैं, जिनका जवाब लिखित रूप में दिया जाता है। इसलिए इन प्रश्नों की जानकारी भी हम लगातार आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। आइए आज के प्रश्नों के सिलसिले की शुरुआत करते हैं। अरविंद जी, पहला प्रश्न एक तरह से रोचक भी है और ये जानना जरूरी भी है। ये है सैन्य कर्मियों के लिए पौष्टिक भोजन को लेकर। हम जानते हैं सैन्य कर्मी जो तमाम विषम परिस्थितियों में भी हमारे देश की रक्षा में लगे रहते हैं, आ, उनके पौष्टिक भोजन को लेकर सवाल आखिर है क्या और इसका उत्तर क्या निकल कर आया है, ये अनिल देसाई जी ने सवाल किया है। बताइए इसका उत्तर क्या।
सांसद ने भी इस मामले में सरकार से जानना चाहा है कि जो अलग अलग जो क्लाइमेट में जो काम करते हैं उनके लिए सैन्य बलों को आपूर्ति किए जाने वाले जो स्वास्थ्यप्रद भोजन है उसका मानदंड क्या है, यानी उनको दिया कैसे जाता है और कैसे राशन दिया जाता है, ये सारा सवाल जो है। तो इस मामले में एक चीज़ बताना चाहूँगा प्रीति कि कुछ ऐसे इलाके हैं बहुत ऊंचाई वाले, जैसे सियाचिन की अगर बात करें, क्योंकि एक डिफेंस करस्पॉन्डेंट के तौर पर वहाँ हमें जाने का मौका मिला है और हमने डीआरडीओ की वो लैब्स को भी देखा है जहाँ वो कोशिश करते हैं कि ऐसी जगहें जहाँ फ़ौजियों को भूख नहीं लगती, भूख बहुत कम लगती है, वहाँ उनके लिए कितनी बेहतरीन जो है पोषक और दिखने में भी सुंदर लगने वाली ऐसी चीज़ों को बनाया जाए, तो बनाया जा रहा है इस तरह का। लेकिन यहाँ जो आया है राशन के मानदंडों पर ऊंचाई के आधार पर, तो एक तो जैसे मैं उदाहरण दूंगा, इसमें तीन मानदंड दिए गए हैं। एक तो ऐसे जो जहाँ की ऊंचाई 9000 फीट से कम है उसके मानदंड अलग हैं, 9000 फीट से जो अधिक के मानदंड हैं उनके अलग हैं, और इसमें 12000 फीट से अधिक जो है उसके मानदंड अलग है। तो जैसे आटा चावल की अगर आप बात करें कि मैदा भी शामिल है इसमें, तो इसमें जो मानदंड है सेना में राशन का, JCO और अनरैंक जो है उसके लिए है 620 ग्राम है प्रति व्यक्ति जो है इसको कहेंगे, ये है 9000 फीट से कम ऊंचाई वाला अगर जो है इलाका है, और अगर 9000 फीट से अधिक की ऊंचाई वाला है तो 570 है, 570 ग्राम। और अगर 12000 फीट से भी अधिक की ऊंचाई है तो 450 ग्राम है। और उसमें भी चावल अगर आप देखेंगे तो चावल भी 9000 से अधिक फीट वाले का जो है केवल 140 ग्राम है। और इसमें देखें नहीं, इसमें आटा जो है, आटा चावल या या मैं अगर आप देखेंगे इसमें ये भी दिया अलग अलग कि आटा कितना होगा, चावल कितना होगा। तो अगर चावल का इसी के अनुपात में देखेंगे तो 430 ग्राम है 9000 फीट से अधिक का, और 300 ग्राम है जो 12000 फीट से अधिक का है। यानी अगर आप ऊंचाई बढ़ती है तो ये प्रति ग्राम जो है ये घटता है। लेकिन दालों का जहाँ तक मानदंड है उसमें दालें जो है तीनों में केवल 9000 फीट से अधिक वाले में पचासी है, पचासी ग्राम, बाकी दोनों में नब्बे नब्बे ग्राम है। रिफाइंड तेल जो है अस्सी, पचासी और नब्बे ग्राम है। तो चीनी जो है वो नब्बे ग्राम है, एक सौ चालीस ग्राम है और एक सौ पचास ग्राम है। यानी अधिक ऊंचाई पर चीनी की खपत ज़्यादा है। तो कुल चालीस ऐसी मदें हैं जिनमें पूरा एक मानदंड है। और हमारे फौजी ये मानदंड इसलिए बनाए गए ताकि हमारे फौजी चाहे जितने विपरीत परिस्थितियों के बीच में रहें, वो ठीक ठाक रहें, स्वस्थ रहें और जो राष्ट्र की रक्षा का भार उनके ऊपर है उसमें किसी तरीके की कोई कोताही ना आए, इसको देखने के बड़े कड़े मानदंड हैं। इसीलिए ये कहते हैं कि जो आ, मतलब उनको सेना को सरकार जो है चाहे जितना आ, मतलब विषम परिस्थिति हो, उनके लिए बजट आवंटन लगातार बढ़ा है और उनको अधिक से अधिक सुविधाएँ देने की कोशिश की जा रही प्रीति। तो कुल मिलाकर के इस सवाल का जवाब ये है, लेकिन ये बड़ा रोचक सवाल है और जवाब भी उसी तरीके से पूरे ट्रांसपेरेंसी के साथ इसमें दिया हुआ, तो इसको देखने लायक है। अब एक बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है प्रीति कि रक्षा क्षेत्र जो है, जो हमारा डिफेंस सेक्टर है, उसमें मेक इन इंडिया की बड़ी कोशिश हुई है और ये सभी जानते हैं कि हमारी जो आर्म फोर्सेज हैं वो बहुत सारे मामलों में जो उपकरण हैं हमारे रक्षा के, जो बहुत सारा सैन्य साजो सामान है, उसमें दूसरों पर निर्भर रही है। क्योंकि अगर आप कोई टैंक लेते हैं बाहर से तो आपको उसके बहुत सारे उपकरण, कल पुर्जे ये सब लेने पड़ते हैं। तो उस तरफ जो सरकार ने ध्यान दिया है उसका कुछ फ़ायदा पहुंचा है, कहाँ तक हम आ रहे हैं, क्या रणनीति है, इस बारे में बताने की कोशिश।
जी अरविंद जी, हर्षवर्धन सिंह डूंगरपुर ने ये सवाल किया। उन्होंने बोला है कि क्या ये सच है कि रक्षा खरीद के लिए मेक इन इंडिया कार्यक्रम का प्रयोग हो रहा है? अगर हाँ तो इसका ब्यौरा क्या है और इस क्षेत्र में काम कर रही निजी कंपनियों का ब्यौरा क्या है और किन उत्पादों का उत्पादन किए जाने की योजना है? इसका उत्तर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने दिया है और काफ़ी विस्तार से यहाँ पर उत्तर दिया गया है। इसमें जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो हम बता देते हैं। उन्होंने अपने उत्तर में बताया है कि भारत सरकार की मेक इन इंडिया पहल को बढ़ावा देने के लिए जो डिफेंस प्रोक्योरमेंट है उस प्रक्रिया के संस्थानीकरण, सरल और कारगर उसे बनाने के लिए एक तरह से ये पूरी प्रक्रिया किस तरह से और सरल की जाए, सरलीकरण पर केंद्रित डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रक्रिया की खरीदो भारतीय आईडीडीएम, खरीदो भारतीय, खरीदो और बनाओ भारतीय बनाओ और सामरिक भागीदारी मॉडल के अंतर्गत यहाँ पर क्या किया जा रहा है, रक्षा प्रापणों जिसे हम कहते हैं डिफेंस प्रोक्योरमेंट के लिए मेक इन इंडिया कार्यक्रम का प्रयोग किया जा रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा मेक इन इंडिया पर जोर दिया जा रहा है। और पिछले वित्तीय वर्ष की बात करें अगर, यानी 2015-16 से 2018-19 में कुल 210 संविदाओं में से 135 संविदाओं पर रक्षा सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रमों, सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रमों, आयुध फैक्ट्री बोर्ड और निजी विक्रेताओं सहित भारतीय विक्रेताओं के साथ हस्ताक्षर किए गए।
ये 210 संविदाओं में से 135 संविदाओं पर हस्ताक्षर किए गए, जो हेलीकॉप्टरों, नौसेना यानों, रडारों, बैलिस्टिक हेलमेट, तोपखाना गन, सिमुलेटरों, मिसाइलों, bullet proof jacket, electronic fuse और गोला बारूद के लिए किए गए हैं। और अब तक सरकार ने मार्च 2019 तक चार सौ उनतालीस लाइसेंस जारी किए हैं, जिनमें से दो कंपनियां शामिल हैं। औद्योगिक लाइसेंस टैंकों और अन्य सशस्त्र लड़ाकू वाहनों, रक्षा एयरक्राफ्ट, स्पेसक्राफ्ट और कलपुर्जों, युद्धपोत, शस्त्र और गोला बारूद और रक्षा उपकरण की संबद्ध मदों, कलपुर्जों और सहायक उपकरणों के विनिर्माण के लिए ये जारी किए जाते हैं। इसके अतिरिक्त उन्होंने बताया बड़ी संख्या में रक्षा घटकों के लिए भी लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती। 8000 से अधिक एमएसएमई हैं जो ओएफबी और रक्षा सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के वेंडर बेस में हैं। साथ ही ये भी बताया है कि भारतीय कंपनियों से तीन सेवाओं द्वारा रक्षा उपकरण, जिनमें पूंजीगत और राजस्व दोनों हैं, उनकी खरीद पर व्यय का प्रतिशत 2018-19 में कुल व्यय का चौरानवे प्रतिशत था।
बेहतर स्थिति है कुल मिलाकर के।
जी, यहाँ पर और इसे अभी और बढ़ाने की भी कोशिश की जा रही है। सरकार ने देश में आर्थिक विकास और रक्षा उद्योग आधार की वृद्धि के इंजन के रूप में कार्य करने के लिए दो रक्षा औद्योगिक गलियारे बनाने का भी निर्णय लिया है और ये तमिलनाडु के चेन्नई, होसुर, कोयम्बटूर, सालेम और तिरुचिरापल्ली तक फैले हुए हैं और उत्तर प्रदेश में अगर बात करें तो अलीगढ़, आगरा, झांसी, कानपुर और लखनऊ तक फैले हुए हैं। इसके अलावा भी जो और उपाय हैं उनका भी जिक्र यहाँ किया गया है। लेकिन अब हम अगले प्रश्न की तरफ रुख कर लेते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है अशोक चक्र प्रदान करने के लिए दिशा निर्देश। ये डॉक्टर शांतनु सेन जी का सवाल है, इसका उत्तर क्या आया है?
बिल्कुल, ये अदम्य साहस और पराक्रम और बलिदान के लिए जो अशोक चक्र दिया जाता है उसके मानदंड के बारे में भी जो है इसमें सांसद ने जानना चाहा है। और आप देखेंगे प्रीति इस मामले में कि जब जो हमारे संसद सदस्य हैं वो किस तरह के ऐसे प्रश्न पूछते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि और ताकि जो है वो बहुत सारे ऐसे पक्ष हैं हमारे जीवन के जिनके बारे में हमें बहुत सीमित जानकारियाँ होती हैं। ख़ासतौर पर आर्म फोर्सेज में तो बिल्कुल बहुत सीमित होती है क्योंकि हर आदमी तक पहुँच नहीं होती, वो कहाँ कैसे किस तरह से काम कर रहे हैं। तो उसी में एक चीज़ है कि अशोक चक्र को जो प्रदान कैसे किया जाता है, उसकी गाइडलाइन क्या है, वो सांसद ने जानना चाहा है। और इसके बारे में जो गाइडलाइंस के बारे में पूरा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने पूरा बताया है और ये कहा कि जो अशोक चक्र है वो उत्कृष्ट बहादुरी और अदम्य साहस या कहें कि स्व बलिदान के लिए दिया जाता है। और इसके लिए जो सेना, नौसेना, वायुसेना, किसी आरक्षित बल, टेरिटोरियल आर्मी आर्मी, नागरिक सेना और विधि द्वारा गठित बल के सभी रैंक के पुरुष और महिला अफसर शामिल हैं। मतलब ये सारा मतलब एक बड़ा भारी। और दूसरा जो दिया है इसमें कि सैन्य बलों के जो नर्सिंग सेवाओं के सदस्य हैं, ये यानी जो आर्म फोर्सेज में जो जो एक तरह से सहायक जो गतिविधियों में शामिल हैं, वो भी अगर अदम्य साहस करते हैं तो उनको भी अशोक चक्र दिया जा सकता है। और इसके अलावा केंद्रीय अर्धसैनिक बल जो है और रेलवे सुरक्षा बल है, उसके समेत पुलिस बल के सदस्य और सभी क्षेत्रों में महिला और पुरुष सिविलियन नागरिक भी शामिल हैं जो ये भी है। और मैं यहाँ एक बताना चाहूँगा एक उदाहरण इसमें कि सिक्सटीज़ में प्रीति एक पोस्टमैन को जो है दिल्ली जीपीओ में जो कि कार्यरत था, उसको एक डाकू को पकड़ने का साहस दिखाया था और उसको जो है अशोक चक्र से सम्मानित किया गया था और ये अपने आप में बड़ी भारी, अब ये पूछा कि पिछले तीन सालों के बारे में पूछा कि किनको मिला है जो है, तो इसमें जो मिला है जिन लोगों को, उनमें मैं ये देख रहा हूँ कि कोई नागरिक, आम नागरिकों में नहीं है कोई, लेकिन जो 2016 का दिया लांस नायक मोहननाथ गोस्वामी, ये नौवीं बटालियन पैरासूट रेजिमेंट के थे, इनको मरणोपरांत मिला है। इसके बाद दूसरे व्यक्ति हैं हवलदार हंगपन दादा, ये असम रेजिमेंट के थे, इनको भी मरणोपरांत मिला है। 2017 में किसी को नहीं मिला, 2018 में एक मिला है, 2019 में जो है इसी तरीके से एक मिला है जो कि जम्मू और कश्मीर लाइट इन्फेंट्री के थे, लांस नायक नज़ीर अहमद वानी, इनको भी मरणोपरांत मिला है। तो आप ये समझिए कि ये अतिशय पराक्रम और इसके नाते जो है ये मिलता है। तो ये हमारा समय लगभग ख़त्म हो रहा है प्रीति, लेकिन हम चाहेंगे कि एक समापन के पहले आप जो सैन्य बलों की जो क्षमताओं का उन्नयन है, आर लक्ष्मण जी का जो जवाब है, इनके सवाल का जो जवाब है, वो एक संक्षेप में आप थोड़ा देने का इसमें कष्ट करेंगे।
जी, यानी सैन्य बलों की क्षमताओं के अपग्रेडेशन को लेकर ये सवाल है और आर लक्ष्मण जी ने पूछा है कि क्या सरकार ने पड़ोसी देशों, विशेषकर चीन और पाकिस्तान के साथ हमारे देश के संबंधों के मद्देनजर सैन्य बलों की क्षमताओं और कौशल को आधुनिक बनाने और उनका उन्नयन करने के लिए कोई कदम उठाया? अगर हाँ तो ब्यौरा क्या है? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसका उत्तर दिया। उन्होंने बताया कि जो सैन्य बलों का आधुनिकीकरण है सतत रूप से चलने वाली प्रक्रिया है, यानी ये हमेशा होता रहता है और जो खतरा है वो किस तरह का है और किस तरह की चुनौतियाँ हैं और प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी में किस तरह के नए नए परिवर्तन हो रहे हैं, इन सब पर आधारित होता है, ताकि जो सुरक्षा चुनौती है उसके आ, उसको देखते हुए हमारे जो सैन्य बल हैं वो पूरी तरह से तैयार हो, कोई इसमें चूक ना हो। सरकार ये सुनिश्चित करने के लिए सर्वोच्च प्राथमिकता देती है कि सैन्य बल किसी भी प्रकार की चुनौती का सामना करने के लिए पर्याप्त रूप से सुसज्जित हो, यानी हर उपकरण भी उनके पास हो, हर टेक्नोलॉजी उनके पास मौजूद हो। और इसके लिए उन्होंने बताया है कि सैन्य बलों की उपस्कर संबंधी आवश्यकता पर विस्तृत प्रक्रिया के माध्यम से ये नियोजित की जाती है, आगे बढ़ाई जाती है। इनमें क्या है, पंद्रह वर्षीय दीर्घकालिक एकीकृत संदर्शी योजना, एक पाँच वर्षीय सेनावार पूंजीगत अर्जन योजना, एक दो वर्षीय रोल ऑन वार्षिक अर्जन योजना और रक्षा मंत्री की अध्यक्षता वाली रक्षा अर्जन परिषद के द्वारा ये तमाम जो चर्चा होती है उसके बाद ये तय किया जाता है कि किस तरह से आगे इस पर काम होगा। वहीं उन्होंने बताया है कि चार वित्तीय वर्ष जो हैं पिछले 2015-16 से 2018-19 के दौरान सैन्य बलों के लिए रक्षा उपकरणों या कहें रक्षा उपकरणों की पूंजीगत प्राप्ति के लिए 210 संविदा, जिनमें हेलीकॉप्टर्स, नौसैनिक जलयान, radar, ballistic helmet, artillery gun, simulators, missile, bullet proof jacket, electronic fuses और गोला बारूद पर हस्ताक्षर किए गए हैं। 210 संविदा हैं ऐसी। तो ये उत्तर यहाँ पर दिया गया है। और इसी के साथ जो प्रश्नकाल का आज का अंक है उसका समय यही पूरा हो रहा है। अगले अंक में एक बार फिर हम लोकहित और जनहित से जुड़े प्रश्नों के साथ फिर आएंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।